इतिहास की पुस्तक, दूसरा भाग, अर्ध्याई 31. हिचकिया का किया उच्चा उपासना का प्रभंद. जब यह सब हो चुका, तब जितने इस्राइली उपस्तित थे, उन सबोंने यहुदा के नगरों में जाकर, सारे यहुदा और बिन्यमीन और एप्रेम और मनश्य में की लाठों को तोड़ दिया, अशरों को काट डाला, और उचे स्थानों और वेदियों को गिरा दिया, और उन्होंने उन सब का अंत कर दिया, ताब सब इस्राइली अपने अपने नगर को लोट कर अपनी अपनी निजभूमी में पहुँचे, और हिचकियाहाने यहुदा के दलों और लेवियों को बरन याज को और लेवियों दोनों को प्रतिदल के अनुसार और एकिक मनुष को सेवकाई के अनुसार इसलिए ठहरा दिया कि वे यहुदा की च्छावनी के द्वारों के भीतर होंबली, मिलबली, सेवाटहल, धन्यवाद और स्तूती किया करें, फिर उसने अपनी संपत्ति में से राजभाषा को होंबलियों के लिए ठहरा दिया, अर्थात, सब्वेरे और सांच की हुंबली और विश्राम और नए चांद के दिनों, और नियत समयों की हुंबली के लिए, जैसा कि यहोँदा की व्यवस्ता में लिखा है, और उसने यरुशले में रहने वालों को याज को और लेवियों को उनका भाग देने की आग्या दी, ताकि वे यहोँद विवस्ता के काम मन लगाकर कर सके। यहां आग्या सुनते ही इस्राइली अन्न, नया दाख मधु, टकका तेल, मधु, आधी खेती की सब भाती की पहली उपज बहुत आयच से देने और सब वस्तों का दश्मांश अधीक मातरा में लाने लगे। और जो इस्राइली और यहुदी यहुदा के नगरों में रहते थे, वे भी बैलो और भेडवक्रियों का दश्मांश और उन पवित्र वस्तों का दश्मांश जो उनके परमेश्वर यहवा के निमित पवित्र की गई थी, लाकर धेर धेर करके रखने लगे। इस प्रकार धेर का लगाना उन्होंने तीसरे महिने में आरंभ किया और सात्वे महिने में पूरा किया। जब हिचकियाह और हाकिमों ने आकर उन धेरों को देखा, तब यहुदा को और उसकी प्रजा इस्राइल को धन्य धन्य कहा। तब हिचकियाह ने याजकों और लेवियों से उन धेरों के विशे पूछा। अर्थात अजरियाह महायाजक ने जो सादोक के घराने का था, उसने कहा, जब से लोग यहुदा के भवन में उठाई हुई भेटे लाने लगे, तब से हम लोग पेडवर खाने को पाते हैं। उसी का यह बड़ा धेर हैं। तब हिचकियाह ने यहुदा के भवन में कोठ्रिया तयार करने की आज्या दी और वे तयार की गई। तब लोगों ने उठाई हुई भेटे, दश्मांश और पवित्र की हुई वस्तुए सच्चाई से पहुचाई और उनके मुख्य अधिका तो कोनन्याह नाम एक लेविय और दूसरा उसका भाई शीमी नायब था। और कोनन्याह और उसके भाई शीमी के नीचे हिचकियाह राजा और पर्मिशर के भवन के प्रधान अजर्याह दोनों की आग्या से अहेल, अजज्याह, नहत, असाहेल, यरिमेत, योजाबाद, एल इस्मक्याह, महत और बनायाह अधिकारी थे। और पर्मिशर के लिए स्वेच्छा बलियों का अधिकारी इमना लेविय का पुत्र कोरे था, जो पुर्वफाटक का द्वारपाल था, कि वह यहोवा की उठाई हुई भेटे और परमपवित्र वस्तुए बाटा करे। और उ और शकन्याह याजकों के नगरों में रहते थे, कि वे क्या बड़े, क्या छोटे, अपने भाईयों को उनके दलों के अनुसार सच्चाई से दिया करे। और उनके अलावा उनको भी दे, जो पुरुषों की वैशावली के अनुसार गिनी जाकर, तीन वर्ष की अवस्ता के वा उससे अधीक आयू के थे, और अपने अपने दल के अनुसार अपने अपनी सेवकाई निभाने को दिन दिन के काम के अनुसार यहवा के भवन में जाया करते थे, और उन याजकों को भी दे, जिनकी वैशावली उनके पित्रों के घरानों के अनुसार की गई, और उन ल और सारी सभा में उनके बालबच्चों को, स्त्रियों, बेटों और बेटियों को भी दे, जिनकी वईशावली थी, क्योंकि वे सच्चाई से अपने को पवित्र करते थे, फिर हरुन की संतान के याजकों को भी जो अपने अपने नगरों के चरायवाले मैदान में रहते थे, और उन सब लेवियों को भी उनका भाग दिया करे, जिनकी वईशावली थी, और सारे यहुदा में भी हिचकिया ने ऐसा ही प्रबंद किया, और जो कुछ उसके परमिश्वर यहोवा की दृष्टी में भाला और ठीक और सच्चाई का था, उसे वह करता था, और जो जो काम उसने परमिश्वर के भवन की उपासना और व्यवस्ता और आग्या के विशे अपने परमिश्वर की खोज में किया, वह उसने अपना सारा मान लगा कर किया, और उसमें कृतार्थ भी हुआ.